नमस्कार, आप देख रहे हैं cnews bharat और मैं हूं आपके साथ प्रिया श्रीवास्तव। ग्लोबल वार्मिंग को देखते हुए जिस तरीके से इस साल यानी कि 2024 में पड़ी रिकॉर्ड गर्मी बताती है कि अगर विकास के अंधाधुंध दौर में पेड़ कटते रहेंगे तो गर्मी का मौसम आने वाले समय में बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाएगा। अब समय आ गया है कि हमें पेड़ों को सुरक्षित करने के साथ साथ पर्यावरण को देखते हुए वृक्षारोपण को भी बढ़ावा देना है। इसीलिए समस्या की गंभीरता को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक पेड़ मां के नाम अभियान चलाया है, जिसमें सभी देशवासियों से अपनी मां के नाम से एक पौधा लगाने का आह्वान किया गया है। इस पर जब अभियान की बात हमने उत्तर प्रदेश में करी तो इस अभियान के तहत उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 20 जुलाई तक इस बड़े अभियान के अनुसार प्रदेश में 36 करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य रखा है। इस महत्वपूर्ण अभियान को लेकर हमारे सहयोगी गौरव श्रीवास्तव ने उत्तर प्रदेश सरकार के वन और पर्यावरण मंत्री डॉक्टर अरुण सक्सेना से खास बातचीत की। इस दौरान वरिष्ठ पत्रकार असद नकवी भी मौजूद रहे।
पौधे ही जीवन है, पेड़ ही जीवन है और इस बात को सभी जानते हैं। हम लगातार देखते आ रहे हैं कि तमाम तरह की व्यवस्था के तहत आज प्रकृति पर उतना ध्यान नहीं होता है, पर हम बात करें तमाम तरह के ऐसे अभियान भी होते हैं जो लगातार इस अभियान के माध्यम से पौधे को, प्रकृति को संयोजित करने का प्रयास लगातार जारी है। अभी हाल में हमने देखा है कि एक पौधा माँ के नाम का अभियान चल रहा है, जिसके माध्यम से यहाँ पर एक नया रिकॉर्ड भी बनाया जाएगा। और उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में आगामी 20 जुलाई तक 35 करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य भी रखा गया है, रिकॉर्ड बनाने का लक्ष्य भी रखा गया है। हमारे साथ मौजूद है उत्तर प्रदेश सरकार के वन मंत्री डॉक्टर अरुण सक्सेना, जानेंगे इस अभियान के बारे में और क्या कहना चाहेंगे।
सबसे पहले तो मैं cnews को बधाई देना चाहूँगा कि उन्होंने पौधारोपण पर विशेष अभियान चलाया है। देखिए, पौधारोपण बहुत ज़रूरी है। टेम्परेचर पृथ्वी का बढ़ता जा रहा है, इसको रोकने का तरीका है एटमॉस्फेयर की कार्बन डाइऑक्साइड कम करना, और पेड़ जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड को कम करके ऑक्सीजन बनाते हैं, जो मनुष्य के लिए जीवनदायिनी है। तो मैं कहूँगा हम में से हर एक को पेड़ लगाना चाहिए। मोदी जी ने जो कहा, एक पेड़ माँ के नाम, माँ से बड़ी दूसरी चीज़ दुनिया में नहीं होती, तो उन्होंने जो कहा है तो हर एक को पेड़ लगाना चाहिए और माँ के नाम से पेड़ लगाना चाहिए। हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी ने पेड़ लगाओ पेड़ बचाओ का नारा दिया है, ताकि हम पेड़ लगाएं और पेड़ को बचाएं भी, क्योंकि अगर पेड़ को बचाएंगे नहीं तो लगाने से कोई फ़ायदा नहीं। तो मैं यही कहूँगा हर एक से, पेड़ ऐसी जगह लगाएं जहाँ पेड़ सुरक्षित रह सके, उसके पानी का इंतज़ाम हो, देखभाल हो, और पेड़ लगाना बहुत ज़रूरी है। इस वर्ष 35 करोड़ का लक्ष्य रखा है। 20 जुलाई को प्रमुख दिन होगा, उस दिन 25 करोड़ पौधे लगेंगे।
एक सवाल मेरा रहेगा, क्योंकि यहाँ पर जैसे आपने कहा कि पौधा होता है, पौधे को व्यस्त होते होते 10 से 15 साल लग जाते हैं जब वो बड़ा होता है, कुछ देने योग्य होता है, छांव देने योग्य होता है, फल फूल देने योग्य होता है। पर अगर हम बात करें व्यवस्थाओं की तो लगातार पेड़ काटे जा रहे हैं। हमने पहले भी तकनीक देखी है, ऐसी तकनीक भी आज के समय में देश में है, बाहर तकनीक हमने देखी है कि जो पेड़ होते हैं उनको जड़ से उठाकर और दूसरे का रोपित कर दिया जाता है। क्या इस दिशा में कुछ प्रयास करने वाली है सरकार?
इस दिशा में हमारी सरकार बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है। हमने कई एजेंसीज को बुलाया है कि सड़क के जैसे पेड़ जो कट रहे हैं, बजाय काटने के उनको वहीं लेटरल साइड में ट्रांसलोकेट कर दिया जाए। तो हम पेड़ों के ट्रांसलोकेशन पे बहुत सीरियसली विचार कर रहे हैं और जल्दी ही इसको हम करेंगे।
आने वाले समय में और क्या रणनीति हो सकती है, क्योंकि आपने अब यहाँ पर रोपण के अलग से रोपित कर दिया जाएगा, अभियान यहाँ चलाए जा रहे हैं, पर अब हम तब भी देखें कि विकास की धारा को बढ़ाने रखने के लिए यहाँ पर जो प्रकृति है उसके साथ उतना न्याय नहीं हो पा रहा जितना होना चाहिए। मुख्यमंत्री यहाँ पर तमाम तरह के अभियान चलाते हैं, आपके द्वारा भी तमाम तरह के अभियान चलते हैं, पर अभियानों का व्यापक असर हो उसके लिए क्या रणनीति बनाई है?
देखिए, ऐसा है, अब की बार हम पेड़ लगाने के लिए किसान को भी बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित करेंगे और हम हर किसान से कह रहे हैं, हर खेत पे मेड़, हर मेड़ पे पेड़। किसान टिम्बर लगाए तो उसके साथ एक 5, 6, 7 साल में पेड़ तैयार हो जाएगा, जिससे उससे अलग से आमदनी मिलेगी। इसके अलावा उसे कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन का भी पैसा मिलेगा। तो मैं हम किसानों से भी कह रहे हैं, हर नौजवान, बुजुर्ग हो या बच्चा हो, छात्र हो या सर्विस कर रहा हो, युवक हो या युवती हो, महिला हो या पुरुष हो, सभी से कहेंगे एक पेड़ माँ के नाम ज़रूर लगाओ और पेड़ लगाओ पेड़ बचाओ।
तो ये थी हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार के वन मंत्री डॉक्टर अनुज सक्सेना। इनका कहना है कि एक पेड़ माँ के नाम लगाओ, पेड़ बचाओ। और उन्होंने ये बात बहुत अच्छी बात यहाँ पर कही कि यहाँ पर जो पुराने वृक्ष हैं, बड़े बड़े वृक्ष हैं और प्राचीन वृक्ष हैं, उनको काटना नहीं है बल्कि उनको और कहीं यहाँ रोपित कर देना है। ये व्यवस्था, ये तकनीकी तमाम जगहों पर चल रही है, और समय आ गया है कि उत्तर प्रदेश में इस व्यवस्था को पूरी तरह से लागू किया जाए, जिससे कि कम से कम जो हमारी पर्यावरणीय स्थिति है वो यहाँ पर बराबर बनी रहे। और यहाँ पर चूंकि पौधों को बड़े होने में समय लगता है, अगर वो पेड़ को काटा नहीं जाएगा विकास के लिए तो कहीं ना कहीं ये फायदा भी होगा और पर्यावरण की व्यवस्था को देखते हुए फायदा होगा। और साथ ही साथ यहाँ पर जो मानव जीवन है, जो पेड़ के अभाव में यहाँ पर एक कुत्सित जिंदगी जीने के लिए मजबूर है, वो भी यहाँ पर कुछ राहत की सांस ले सकेगा। कैमरा पर्सन दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, cnews Bharat, Lucknow.
फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए cnews Bharat.